हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Allahabad Study में। आज हम आपको यूपी ट्रिपल एस सी में विभिन्न भर्तियों के progress report के बारे में डिटेल से आपको इस वीडियो में बताएंगे कि इस समय जो है आयोग की विभिन्न भर्तियों की प्रगति रिपोर्ट के बारे में इस वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे कि किस भर्ती के क्या इसमें आने वाले समय में होगा और कौन भर्ती कब कराई जाएगी और किस भर्ती का क्या-क्या progress report है। इन सभी बिंदुओं की हम चर्चा इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी में किस भर्ती का क्या-क्या होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं बीडीओ की भर्ती का, जो कि आप जानते हैं कि बीडीओ 2018 की भर्ती जिसको आयोग ने रद्द कर दिया था और उसके बाद जो है अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे, हाई कोर्ट से हार गए थे। इसके बाद अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। सुप्रीम कोर्ट से भी अभ्यर्थियों को किसी प्रकार की कोई राहत नहीं मिली है। तो अब इसका तो री एग्जाम, क्योंकि सरकार जो आयोग है वह पहले भर्ती को कैंसिल करके एग्ज़ाम डेट घोषित कर दिया था, लेकिन अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे और उसके बाद उनको हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों जगह से निराशा लगी है। तो अब बात ये चल रही है कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से बीडीओ 2018 का री एग्ज़ाम कब होगा। तो उसके लिए ये देखिए जानकारी है कि बीडीओ 2018 री एग्ज़ाम के लिए बजट पास करने और एजेंसी के लिए शासन को लेटर भेज दिया गया है। जब तक वहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आता है तब तक आयोग कुछ नहीं करेगा। चूँकि आप जानते हैं कि किसी भी भर्ती को कराने के लिए शासन से अनुमति चाहिए होता है, क्योंकि उसके लिए एजेंसी का चयन करना होता है और बजट का भी शासन के द्वारा ही अनुमति के माध्यम से खर्च किया जाता है। तो इसलिए अब बीडीओ का री एग्जाम कराने के लिए पूरा 15 लाख बच्चों ने इसको आवेदन किया था। तो 15 लाख बच्चों के एग्ज़ाम कराने के लिए पूरे बजट की व्यवस्था करनी पड़ेगी। इसके लिए एजेंसी का चयन के लिए पैसा खर्च होगा। तो इन सब के लिए शासन को लेटर भेज दिया गया है। अब जब शासन से कोई आदेश आएगा तब जाकर के बीडीओ के री एग्ज़ाम के बारे में कोई अपडेट मिल पाएगी। जिसका मैंने देखा फिर बता दिया है आपको कि बीडीओ री एग्ज़ाम के लिए बजट पास करने और एजेंसी के लिए शासन को लेटर भेज दिया गया है। जब तक वहां से कोई रिप्लाई नहीं आता है आयोग कुछ नहीं करेगा। मैंने आपको बता दिया कि पहले कि यानी शासन से जब तक आदेश नहीं आएगा, चूँकि यूपी ट्रिपल एस सी ने अपना ले लेटर है शासन को भेज दिया है कि हम जो है इसका री एग्जाम कराना चाहते हैं और इसके लिए एजेंसी का चयन करना है, आप बजट पास करिए। अब जब तक बजट के बारे में कोई अपडेट शासन की तरफ से नहीं आ जाता है तब तक जो है इस भर्ती का एग्ज़ाम होने की कोई संभावना नहीं है।
और ये मान के चलिए कि ये एग्ज़ाम अब 2023 में ही बीडीओ का एग्ज़ाम हो पाएगा, उसके पहले इसका एग्ज़ाम होने की कोई संभावना नज़र नहीं आती है। अब इसका जो एग्ज़ाम है वो आपको जनवरी या जनवरी लास्ट में या फरवरी में ही देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी अनुमति ली जाएगी, उसके बाद सेंटर चेकअप होंगे, नई एजेंसी का चयन किया जाएगा, तब जा कर के इसका पेपर कराया जाएगा। और इसके पहले भी पी ट्रिपल एस सी के बाद वही कभी भी कई वैकेंसियों के एग्ज़ाम नोटिफिकेशन और इसके अलावा रिजल्ट देने बाकी हैं। तो आप ये मान के चलिए कि बीडीओ 2018 का री एग्ज़ाम यह अब 2023 में ही हो पाएगा, 22 में किसी प्रकार के होने की कोई उम्मीद नहीं है। अब बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट 2016 के डिपार्टमेंट चयन की। कह रहा कि जूनियर असिस्टेंट 2016 का डिपार्टमेंट वाला काम अगले वीक से स्टार्ट हो जाएगा। दिवाली के बाद मैक्सिमम 10 दिन में लिस्ट जारी हो जाएगी। यानी जूनियर असिस्टेंट 2016 के जो डिपार्टमेंट वाला काम है वह अगले वीक से शुरू हो जाएगा और दिवाली के 10 दिन बाद में लिस्ट जारी हो जाएगी कि किस अभ्यर्थी को कौन कौन सा डिपार्टमेंट मिल रहा है। इसके लिए दिवाली के बाद यानी आप समझ सकते हैं कि 7 से 8 नवंबर के बीच में इसका निस्तारण हो जाएगा जॉइन जूनियर असिस्टेंट 2016 का। अब बात करते हैं कि जूनियर असिस्टेंट 2019 प्रोविजनल काम दिसंबर में होगा। जूनियर असिस्टेंट को इसका रिजल्ट तो आ गया जूनियर असिस्टेंट का, अब इसके जो प्रोविजनल वाले हैं इसका काम जो है वह दिसंबर महीने में होगा। लोअर के बाद जेई 2016 पे काम होगा, चूँकि लोअर का रिजल्ट आपको दीपावली के बाद देखने को मिलेगा। जब लोअर का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद जो है जेई 2016 के रिजल्ट के बारे में अपडेट कुछ मिल पाएगी, तब उस पर कार्रवाई शुरू होगी। इसके पहले लोअर के पहले जेई पर कोई भी अपडेट नहीं आने वाली है। अब इसके अलावा बात करते हैं कि एएनएम की। देखिए कि एएनएम की जो फाइलें हैं वह डिपार्टमेंट को भेज दी गई हैं। अब डिपार्टमेंट जल्द ही इनकी ज्वाइनिंग की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएगा। और इसके अलावा लेखपाल भर्ती की बात करें तो लेखपाल भर्ती जो है, लेखपाल भर्ती में जो ओएमआर की जो स्कैनिंग है वह डिस्ट्रिक्ट वाइज हो रही है और डिस्ट्रिक्ट वाइज में डिस्ट्रिक्ट वाइज ओएमआर की स्कैनिंग हो रही है। इसके बाद जिस डिस्ट्रिक्ट में अभ्यर्थी जो है संदिग्ध लग रहे हैं एसटीएफ को, उसकी ओएमआर स्कैनिंग के बाद उसकी जांच की जो रिपोर्ट जांच के लिए जो है एसटीएफ को सौंप दिया जा रहा है। एसटीएफ सीसीटीवी फुटेज के एग्जाम सेंटर के घुसने और एग्जाम सेंटर में और एग्जाम सेंटर के बाहर निकलने का फुटेज की जांच कर रही है।
यानी इस समय जो है लेखपाल की ओएमआर सीट जो है चेक हो रही है। इसके अलावा अभी आपने देखा होगा कि जूनियर असिस्टेंट की दो वैकेंसी आई हैं, एक में लगभग 1200 करीब पद हैं और दूसरे में बासठ पदों पर विज्ञापन जारी हो गया है। इसके पहले एक खान भूतत्व विभाग में वैकेंसी आई हुई है यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से। इसके अलावा वन दरोगा की भर्ती आई हुई है और इसके पहले जो है मुख्य सेविका की वैकेंसी आई हुई है। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से एग्ज़ाम होंगे आगे चल कर के। देखिए कि अभी आगे जो एग्ज़ाम होने वाला हुआ मुख्य सेविका का एग्ज़ाम होगा। मुख्य सेविका के एग्ज़ाम के बाद आपको एक एग्ज़ाम और होगा जो टेक्निकल असिस्टेंट का है। इसके बाद आईटीआई इंस्ट्रक्टर का भी एग्ज़ाम होना है। और चूँकि अभी आपने देखा होगा पेट का एग्ज़ाम अब आप कंप्लीट हो गया, अब इन एग्ज़ामों की बात होगी। अब अगर रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट अभी सबसे पहले रिजल्ट और लोअर का आएगा, इसके बाद रिजल्ट आ जाएगा JE 2016 का। इसके बाद JE 2016 के रिजल्ट के बाद आपको लेखपाल भर्ती का रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेखपाल भर्ती के साथ आपको ASO का भी रिजल्ट देखने को मिलेगा, यानी असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर यानी सहायक सांख्यिकी अधिकारी का रिजल्ट देखने को मिलेगा। सहायक सांख्यिकी अधिकारी के बाद तब जा कर के आपको और किसी रिजल्ट के बारे में अपडेट आएगा। लेकिन अभी जो पेट 2021 चल रहा है इसके माध्यम से अभी आपने देखा होगा कि जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई है। इसके अलावा एक वैकेंसी अकाउंटेंट की आएगी। इसके अलावा एक वैकेंसी एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की आएगी। इतनी वैकेंसी आने के बाद तब जा कर के पेट 2021 की बात समाप्त हो जाएगी और तब जा कर के पेट 2022 की प्रक्रिया शुरू होगी। और एक जो वन रक्षक की भर्ती आई है, एग्जाम हुआ था, उसका रिजल्ट मार्च के पहले किसी भी हाल में आने की उम्मीद नहीं है। और इसके अलावा और भी जो पेट के 2022 से वैकेंसी आएगी, पेट 2022 से, उसमें सबसे पहली वैकेंसी आएगी लोअर 2022, लोअर लोअर 2023। तो लोअर 2023 की वैकेंसी आएगी, सबसे पहली वैकेंसी पेट 2022 के माध्यम से लोअर की वैकेंसी आएगी। उसके बाद जो आएगी वैकेंसी बीडीओ की वैकेंसी आएगी 2023 में। बीडीओ में कम से कम चार हज़ार के करीब पद होंगे, लोअर में लगभग 700 के करीब पदों में वैकेंसी लोअर के माध्यम से आपको देखने को मिलेगी। और इसके अलावा यूपी ट्रिपल एस सी में JE 2018 का रिजल्ट जनवरी महीने में देखने को मिलेगा। इसके पहले जूनियर जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी जो 2018 में आई थी, इसका रिजल्ट जो है जनवरी के पहले किसी भी हाल में देखने को नहीं मिलेगा।
और लेकिन जो हज़ार जे दो हज़ार सोलह का जो रिज़ल्ट है, वह नवंबर महीने में आ जाएगा। जे दो हज़ार सोलह का रिज़ल्ट नवंबर में आ जाएगा, लेकिन जे दो हज़ार अट्ठारह जो है, वह जनवरी के पहले किसी भी हाल में उसका रिज़ल्ट आने वाला नहीं है। और इसके अलावा जो ड्राफ्टमैन की वैकेंसी हुई थी, इसका भी रिज़ल्ट जो है वो फरवरी महीने के पहले नहीं आने वाला है। सो थैंक यू, धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर लाइक ज़रूर करिए। के संबंध में कोई भी अपडेट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछते रहिएगा। Thank you.